नमस्कार दोस्तों, मैं mukesh Raghav आज नए वीडियो के साथ में। तुगलक वंश के बाद जिस महत्वपूर्ण शासन का उदय हुआ वो था दिल्ली सल्तनत में Sayyid वंश। अगर Sayyid वंश की बात करें तो इतिहास में इसका कोई खास ज़्यादा नाम नहीं है। सिर्फ अगर कंपटीशन एग्जाम की दृष्टि से भी देखें तो इससे बहुत ज़्यादा प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं। एक सिंपल सा एक प्रश्न कई बार आया है कि जो Sayyid वंश है इसके संस्थापक कौन थे, तो इसके संस्थापक थे खिज्र खां। और इसके अलावा जो छोटे-मोटे और दूसरे राज जो सुल्तान हुए उनमें मुबारक शाह जो हुए उनके दरबार में याहियात अहमद सरहिंदी नामक एक विद्वान थे जिन्होंने तारीख मुबारक शाही की रचना की। कई बार प्रश्न यह आ जाता है कि याहिंदी सरहिंदी, याहियात सरहिंदी किसके दरबार में थे, और उसमें जहांगीर भी ऑप्शन आता है। तो प्यारे बच्चों मैं बता देता हूँ कि याहियात बिन अहमद सरहिंदी ये Sayyid वंश में थे और याहियात सरहिंदी जहांगीर के काल में एक दूसरे अन्य व्यक्ति हुए। और ये जो बिल्डिंग दिखाई दे रही है ये Sayyid वंश की थी, जैसा कि आप देख पा रहे हैं सामने में उसमें लिखा हुआ है कि Sayyid वंश के आखिरी जो शासक थे उन्होंने इसका गुंबद का निर्माण कराया, जो एक गार्डन की तरह है। और इस, इसके अलावा इस वंश की कोई खास उपलब्धि नहीं है, लेकिन इसके बाद जो वंश आया उसका भारत के इतिहास में महत्वपूर्ण स्थान है, वो है Lodi वंश। तो प्यारे बच्चों Lodi वंश की बात करें तो Lodi वंश का जो संस्थापक थे वो बहलोल लोदी थे। बहलोल लोदी थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा आपको, क्योंकि ये प्रश्न कई बार आया है कि Lodi वंश के संस्थापक कौन थे, तो कौन थे? बहलोल लोदी। और Lodi पीरियड चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस पानीपत के युद्ध तक ये रहते हैं। और इसमें जो बहलोल लोदी है उसका नाम से एक रिकॉर्ड भी है कि उसने एक बहुत लंबे समय तक शासन किया, जैसा कि आप देख पा रहे हैं चौदह सौ इक्यावन से चौदह सौ नवासी तक एक लंबे पीरियड तक इसने शासन किया। <clears throat> सबसे पहले इसने जौनपुर को जीता और जौनपुर को जीतने के बाद दिल्ली सल्तनत की स्थापना की। और दिल्ली से जो अपनी अभी तक क्या थी राजधानी सुल्तानों की, दिल्ली राजधानी थी। दोस्तों आपको ये थोड़ा सा याद रखने की बात है कि दिल्ली कब हुई राजधानी दिल्ली सल्तनत की, आगरा कब बनी, लाहौर कब थी, फिर दिल्ली कब बनी, तो ये बातें आपको ध्यान रखना है। तो इसके समय में पहली बार जो आगरा दिल्ली सल्तनत की राजधानी बनी। दूसरा इसके बारे में इम्पोर्टेंट बात यह है कि आप देख रहे हैं कि जो ये Lodi हैं ये तुर्कों से कुछ अलग हैं, ये अफगान है। और कई बार प्रश्न है, प्रथम अफगान सत्ता जो कि लोधी वंश है, दूसरी बार जो अफगान सत्ता स्थापित हुई थी दिल्ली में, कौन था वो व्यक्ति जिसके नेतृत्व में तो वो शेरशाह सूरी था। तो ये याद रखना है आप लोगों को। तो उसके बाद जब बहलोल लोधी खत्म हो जाते हैं, उनका उत्तराधिकारी सिकंदर लोधी होता है। सिकंदर लोधी की माताजी एक हिंदू कन्या थी, सोनारी की लड़की थी, और निश्चित रूप से चाहे वो कोई भी हो, उसके माता पिता का उसके पर निश्चित रूप से प्रभाव पड़ता है। लेकिन आपको ताज्जुब होगा कि सिकंदर लोधी <clears throat> ने सबसे ज़्यादा हिंदुओं का विरोध किया, क्योंकि रियल में क्या है कि राजनीति में कुछ चीज़ें दिखाने के लिए करनी पड़ती है। ये अपने सरदारों को इस विश्वास में दिलाने के लिए कि मैं प्योर शुद्ध मुस्लिम हूँ, मैं किसी हिंदू का कोई पक्ष नहीं लूँगा और हिंदुओं का मैं विरोधी हूँ, इसने बहुत हिंदू विरोधी कार्य किए। और लेकिन कहते हैं ना कि जो अंदर जो होता है वो आदमी वही करता है। तो इस्लाम में जिस प्रकार से जो कुछ चीज़ों की मनाही थी तो वो ये काम गुप्त रूप से करता था और उसने एक गुलरुखी नाम से कविता लिख, गुलरुखी एक छद्म नाम था इसी का ही, उसके नाम से क्या करता था, कविताएँ लिखता था। तो जो गुलरुखी छद्म नाम से जो कविता लिखने वाला जो सुल्तान था वो कौन था? सिकंदर लोदी। इसके अलावा इसने फिरंगे सिकंदरी एक आयुर्वेद के ऊपर एक पुस्तक लिखी और कबीरदास जी का नाम सुना होगा। संत कबीर ने अपने प्रसिद्ध ग्रंथ बीजक की रचना इन्हीं के काल में की। अब आप कहोगे सर कबीरदास जी तो अनपढ़ थे, उन्होंने बीजक कैसे लिख दिया? तो दोस्तों कबीरदास जी के शिष्य थे धर्मपाल, उसने ये ग्रंथ लिखा। इसके साथ साथ सिकंदर लोदी ने जो तजिए, जो कि मुस्लिम एक त्यौहार है, उसके ऊपर भी रोक लगा दी थी। इसके अलावा आपको याद होगा किसी और ने भी लगाई थी तजियों पर रोक, बलबन ने। इब्राहिम लोदी नेक्स्ट इसका शासक होता है, जैसे आप सामने देख रहे हैं, ये बहलोल लोदी का पिक्चर है और इसके बाद ये जो पिक्चर देख रहे हैं ये इब्राहिम लोदी है। इब्राहिम लोदी अच्छा वीर योद्धा था, लेकिन उसकी एक कमी थी कि उसमें नेतृत्व शक्ति का अभाव था और यही वजह है कि उसके जो सरदार थे वो उससे हमेशा नाराज़ रहते थे, क्योंकि उसने शक्ति को केंद्रित करने का प्रयास किया तो सब लोग उससे नाराज़ हो गए। पंद्रह सत्रह में जो घाटोली का एक युद्ध हुआ, याद रखने की बात है आपको। और इस युद्ध में जो महाराणा सांगा थे, इन्होंने इब्राहिम लोदी को परास्त कर दिया और इब्राहिम लोदी को परास्त करने के बाद महाराणा सांगा की जो कीर्ति थी, क्योंकि दिल्ली पर उसका प्रभाव स्थापित हो चुका था, संपूर्ण भारत में एक बार फिर गूंज उठी, सब जगह उसका प्रचार प्रसार हुआ। इस तरह से राजस्थान की इस वीर योद्धा महाराणा सांगा का नाम संपूर्ण भारत में हो गया और इसकी परिणति हम आगे भी देखते हैं कि किस प्रकार से दिल्ली सल्तनत का जो रास्ता था वो राजस्थान से होकर गुजरता है, क्योंकि जब तक महाराणा सांगा परास्त नहीं होते हैं तब तक बाबर भी अपनी सत्ता स्थापित पूर्ण रूप से नहीं कर सकता। तो प्यारे बच्चों, लेकिन उसके बाद 1526 में बाबर ने जब भारत पर आक्रमण किया, एक्चुअली में भारत पे आक्रमण 1519 में ही कर दिया था उसने, लेकिन उसके बाद अनेक और भी आक्रमण किए, जिसमें 1526 का पानीपत का युद्ध है। इस युद्ध में बाबर ने इब्राहिम लोदी को परास्त कर दिया और एक शासक थे विक्रमजीत सिंह, इन्होंने इब्राहिम लोदी की मदद की लेकिन परास्त हुए। उसके बाद विक्रमजीत सिंह का आपने एक और नाम सुना होगा कि जब मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कोहिनूर हीरे के बारे में कि ये कहाँ से कहाँ पहुँचा, कब किसके पास पहुँचा, तो हुमायूं जो कि बाबर का पुत्र था, उससे विक्रमजीत सिंह को, विक्रमजीत सिंह ने उनको ये कोहिनूर हीरा दिया था, जो मैंने पिछले वीडियो में बताया, आपको बताया था। और प्यारे बच्चों, जो ये लड़ाई हुई पंद्रह छब्बीस की पानीपत की, इस पानीपत के युद्ध में इब्राहिम लोदी परास्त होता है और पहली बार ये पहला योद्धा होता है जो लड़ते हुए मारा जाता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि भारत से लोदियों का अंत हो गया, अफगान सत्ता का अंत हो गया और एक नई शासन सत्ता नए स्वरूप में भारत में आती है, जो लंबे समय तक अपना संगठन खड़ा करती है और इसके दूरगामी प्रभाव हम देखते हैं। तो इस अगले वीडियो में मैं आपको उस महत्वपूर्ण सत्ता के बारे में बताऊंगा जो कि मुगल शासन के नाम से प्रसिद्ध है भारतीय इतिहास में, जिन्होंने भारतीय इतिहास में अमिट छाप छोड़ी। और आज हम जो जितना मुग़ल बादशाहों के बारे में जानते हैं, उतना हम शायद किसी दूसरे के में इसलिए नहीं जान पाते हैं कि मुग़ल काल के बहुत से अवशेष अभी हमारे सामने रखे हैं और हम आसानी से उनको देख सकते हैं, आसानी से उनके बारे में बता सकते हैं। तो अगले वीडियो में मुग़ल वंश के बारे में आपको बताऊंगा। तो तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों। लेकिन मेरी आपसे प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियो को शेयर, लाइक ज़रूर करें, कमेंट प्लीज़ ज़रूर करें, क्योंकि यदि आप कमेंट करते हैं तो मुझे पता चलता है कि मेरी क्या कमियां हैं और मैं आगे उसमें कुछ सुधार कर सकूं। जय हिंद।